सो, दोस्तों सर्दियाँ शुरू हो गई हैं। ऐसे में हमारे aquarium का टेम्परेचर भी बहुत तेज़ी से गिरने लगा है। चूँकि मछलियाँ बहुत ही टेम्परेचर सेंसिटिव होती हैं इसलिए ठंडे पानी के कारण ये सुस्त हो जाती हैं और अगर सही समय पर एक Aquarium Heater न इंस्टॉल किया जाए तो ये मरने लगती हैं। बाज़ार में जो भी Aquarium Heater हैं वो दो ढाई सौ रुपये से कम के नहीं हैं और इनकी लाइफ भी बहुत अच्छी नहीं है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम घर की कुछ पुरानी वस्तुओं से एक अच्छा Aquarium Heater घर पे ही बना सकते हैं जो लॉन्ग लास्टिंग भी हो। इसके लिए हमें लेना होगा एक पुराना प्लास्टिक का बॉटल जिसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा हो। सबसे पहले हम इस बॉटल को प्रॉपर तरीके से मार्किंग करके इसके माउथ के पास से हॉरिजेंटली एक बराबर काटेंगे। काटते समय हमें ये बात विशेष ध्यान रखनी पड़ेगी कि वापस जब हम इस बॉटल को पैक करें तो हम इसे बराबर और सिमेट्रिक तरीके से पैक कर सकें। अब हम एक इलेक्ट्रिसिटी वायर को इसके ढक्कन से होते हुए इस तरीके से पास करेंगे कि हम इसमें एक बल्ब होल्डर आसानी से कनेक्ट कर सकें। इस बल्ब होल्डर को कनेक्ट करते समय ये बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि कहीं से भी इलेक्ट्रिसिटी लीक ना हो सके या कहीं से भी ऐसा कोई स्पेस ना बच सके जहाँ से कि इलेक्ट्रिसिटी पानी के कांटेक्ट में आ जाए और हमें इसको प्रॉपर तरीके से सेलो टेप की मदद से सील करना पड़ेगा। इसके बाद हम एक पाँच वाट या दस वाट का एक अपने aquarium के साइज़ के हिसाब से एक बल्ब लेंगे जो ट्रांसपेरेंट हो और थोड़ी हीट जनरेट कर सके। इस बल्ब को होल्डर में कनेक्ट करने के बाद हम इस बात का पूरा ध्यान रखेंगे, इसे सेलो टेप और किसी भी ग्लू से अच्छे से सील करेंगे ताकि किसी भी तरीके से इसमें पानी ना जा सके। इसके बाद हम बॉटल के नीचे रेत भर देंगे। दोस्तों, चूँकि रेत जो है वो हीट का गुड कंडक्टर होता है, इसलिए ये बल्ब की एनर्जी को एब्जॉर्ब करके बहुत ही ज़्यादा गर्मी पैदा करता है। अब हम बल्ब को इस बॉटल में डालकर इसे प्रॉपर तरीके से सील कर देंगे। हम एक अच्छे ग्लू का इस्तेमाल करेंगे जो वाटर में डिज़ोल्व ना होता हो, जो वाटर में घुलता ना हो, और हम बॉटल को पूरी तरह से पैक कर देंगे। बॉटल के हर एक गैप को प्रॉपर तरीके से सील कर देंगे ताकि पानी किसी भी तरीके से बॉटल के अंदर ना जा सके। ऐसे में अगर ज़रा सा भी पानी की बूंद बॉटल के अंदर चली गई तो इलेक्ट्रिसिटी हमारे aquarium में फैल सकती है, जिससे हमारी सारी मछलियाँ मर सकती हैं तो हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि बॉटल किसी भी जगह से लीक ना हो।
और हमें भी शॉक लग सकता है।
इसे इंस्टॉल करने के साथ साथ हम एक बात का विशेष ध्यान रखेंगे कि हम एक अच्छा थर्मामीटर अपने aquarium में ज़रूर रखें जो हमें पानी के करंट टेम्परेचर को बता सके। दोस्तों, मछलियों को 24 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच के टेम्परेचर में या कोशिश करना चाहिए कि 24 से 26 डिग्री टेम्परेचर के बीच में रखना चाहिए। हम aquarium में हीटर को उतने ही देर के लिए ऑन रखेंगे जितने देर में हमें aquarium का डिज़ायर्ड टेम्परेचर मिल जाए। अब हमारा Aquarium Heater तैयार हो गया है। इस Aquarium Heater को हम इस तरीके से अपने aquarium में इंस्टॉल करेंगे कि जो कटा हुआ पोर्शन है, जो बॉटल का कटा हुआ माउथ है, वो पानी के लेवल से ऊपर ही रहे और इसे हम प्रॉपर तरीके से हैंग कर सकते हैं।
बता दें दोस्तों कि सिर्फ दस रुपये खर्च करके बनाया हुआ ये Aquarium Heater रात के दो बजे भी aquarium के पानी का टेम्परेचर 24 डिग्री सेंटीग्रेड पे मेंटेन रख सकता है। यानी कि अगर आप चाहें तो इसे दो फीट या तीन फीट के टैंक में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, Aquarium Heater banane ka Deshi Jugad अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों।